नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4Win में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं supertet के एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो है शिक्षण कौशल। बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपकी supertet, यानी जो आपका रिटन एग्ज़ाम होना है उसके लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस इससे पूछे जाने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि जहां आप वीडियो को स्किप करें वहीं से कोई क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ जाए। बस एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप हमसे notes लेना चाहते हैं तो हमारा नंबर है 9496369356। इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप notes लेने की प्रक्रिया को जान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का अपना टॉपिक समझेंगे। सबसे पहले इस lecture में हम देखेंगे कि हम किन-किन टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। ठीक है, पहला तो यहाँ पर आपकी क्या चीज़ आ रही है कि शिक्षण कौशल क्या है। ठीक, हम पहले समझेंगे कि what is TEACHING SKILLS, TEACHING SKILLS क्या है। उसके बाद शिक्षण कौशल की परिभाषाएँ क्या-क्या हैं, डेफिनेशंस ऑफ TEACHING SKILLS। उसके बाद शिक्षण के लिए शिक्षण कौशल की क्या ज़रूरत है या शिक्षण के लिए शिक्षण कौशल क्या है, इसको समझेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे शिक्षण कौशल की विशेषताओं के बारे में और अंत में हम बात करेंगे शिक्षण कौशल के प्रकारों के विषय में, टाइप्स ऑफ TEACHING SKILLS के बारे में। चूँकि हम इतने सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे तो हमारा वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और एक वीडियो में इतनी सारी चीज़ों को कवर करने से हो सकता है कि आप बोर भी होने लगे, तो इसलिए मैंने इस पूरे, अ, टॉपिक को दो भागों में डिवाइड कर दिया है। ठीक है, आज हम पार्ट वन के अंतर्गत क्या-क्या देखने वाले हैं, इन तीन चीज़ों को समझने वाले हैं कि शिक्षण कौशल क्या है, शिक्षण कौशल की परिभाषाएं क्या है और शिक्षण के लिए शिक्षण कौशल क्या है। पहले हम इसके बेसिक्स को समझेंगे और इसके पार्ट टू में हम शिक्षण कौशल की विशेषता और शिक्षण कौशल के प्रकारों को समझेंगे कि वो कितने प्रकार हैं और कौन-कौन से प्रकार किस-किस तरीके से यूज़ किए जाते हैं। तो आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं ऊपर की तीन हेडिंग्स को, शिक्षण कौशल क्या है, उसकी परिभाषाएँ और शिक्षण कौशल की विशेषता शिक्षण में, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। देखते हैं, सबसे पहली बात आती है कि शिक्षण कौशल क्या है, व्हाट इज़ TEACHING SKILL। ठीक है, तो शिक्षण कौशल क्या है, प्रत्यक्ष रूप से जब कोई अध्यापक अधिगम को सरल और सहज बनाने के उद्देश्य से किया जाने वाला जो शिक्षण कार्य होता है, उन शिक्षण कार्यों का व्यवहारों का समूह शिक्षण कौशल या अध्यापन कौशल कहलाता है। ठीक, यानी कि अध्यापक अपने अधिगम को सरल बनाने के लिए कि बच्चा इजीली हर चीज़ को समझ सके, सहजता से समझ सके और जो शिक्षण के उद्देश्य हैं उनकी प्राप्ति हो सके, उसके लिए जो भी व्यवहार करता है, जो भी समूह शिक्षण कार्य करता है, उसको ही हम शिक्षण कौशल कहते हैं। आप जानते हैं टीचिंग एक ऐसी प्रक्रिया है, टीचिंग एक तरीके का क्या है, विज्ञान है। इस आधार पर प्रशिक्षण द्वारा एक अच्छे शिक्षक को चाहिए कि वो बच्चों को इजीली अपनी बातों को समझा सके, ठीक है। शिक्षक में क्या होता है, शिक्षण के लिए आवश्यक कौशलों को विकसित किया जाना चाहिए और कौशलों का उपयोग करके ही कक्षा में हम क्या कर सकते हैं, प्रभावी शिक्षण कर सकते हैं, शिक्षण को प्रभावी बना सकते हैं। तो शिक्षक प्रशिक्षण में इन कौशलों का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान होता है। तो शिक्षण कौशल का मतलब क्या हुआ कि जब कोई टीचर अधिगम को सरल बनाने के लिए, सहज बनाने के लिए जो शिक्षण कार्य करता है, जिन स्किल्स का यूज़ करता है, वही TEACHING SKILLS कहलाती हैं। आगे अगर हम बात करते हैं शिक्षण कौशल की परिभाषाओं के बारे में कि शिक्षण कौशल की परिभाषाएँ क्या-क्या हैं, ठीक। तो शिक्षण कौशल की परिभाषाओं में आ जाता है, कुछ प्रमुख परिभाषाएँ यहाँ हमने ली हैं। बहुत सारी परिभाषाएँ हैं, बहुत सारे वीडियोस में, बहुत सारी बुक्स में आपको बहुत सारी परिभाषाएँ मिल जाएंगी, लेकिन हम यहाँ पर इन तीन परिभाषाओं के माध्यम से समझेंगे कि आखिर शिक्षण कौशल क्या है और शिक्षण कौशल की और क्या-क्या विशेषताएं हैं या शिक्षण कौशल को और किन शब्दों में एक्सप्लेन किया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर पहली डेफिनेशन आपकी आ रही है डॉक्टर बी के पासी के अनुसार, शिक्षण कौशल छात्रों के सीखने के लिए सुगमता प्रदान करने के विचार से संपन्न की गई संबंधित शिक्षण क्रियाओं या व्यवहारिक का समूह है। व्यवहारिक का मतलब व्यवहारों का समूह है, ठीक। इनकी ये डेफिनेशन है कि शिक्षण कौशल क्या है, टीचिंग स्किल क्या है। छात्रों के सीखने के लिए, छात्र जिनसे सीख सकें, छात्रों को सुगमता प्रदान करने के लिए कि वो जो सीख रहे हैं वो इजी हो जाए, इस विचार से संपन्न की गई संबंधित शिक्षण क्रियाओं या व्यवहारों का समूह है। शिक्षक द्वारा जो ऐसे व्यवहार किए जाएं, जो ऐसी शिक्षण क्रियाएं की जाएं कि बच्चे आसानी से सीख सकें, ठीक। दूसरी डेफिनेशन यहाँ पर आपकी आ रही है मैकिंटायर और वाइट के अनुसार, शिक्षण कौशल शिक्षण व्यवहार से संबंधित वह स्वरूप है जो कक्षा की अंतः प्रक्रिया द्वारा उन विशिष्ट परिस्थितियों को जन्म देता है जो शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक होती हैं और सीखने में सुगमता प्रदान करती हैं। यानी कि टीचिंग स्किल क्या होती है, शिक्षण व्यवहार से संबंधित वह स्वरूप है, ठीक, यानी कि पढ़ाने के तरीके से संबंधित वो रूप जो क्लास में अंतः प्रक्रिया द्वारा, कक्षा की अंतः प्रक्रिया का मतलब क्लास में होने वाली एक्टिविटीज़ से होता है, ठीक। तो अंतः प्रक्रिया द्वारा उन विशिष्ट परिस्थितियों को जन्म देता है, उन चीज़ों को जन्म देता है, यानी इस तरीके का माहौल क्रिएट करता है, इस तरीके का एटमॉस्फेयर क्लास में क्रिएट करता है जो शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक होती हैं। जो शैक्षिक उद्देश्य हैं, जस्ट इससे ही पहले मैंने आपकी ब्लूम की टेक्सोनॉमी का एक वीडियो अपलोड किया है, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है और आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। BLOOM'S TAXONOMY के कई क्वेश्चंस आपसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, प्लीज़ एक बार वीडियो जाकर ज़रूर देखिएगा। तो जो शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति है उसके बारे में उस वीडियो में ज़रूर बताया गया। अगर आपको वीडियो ना मिले तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, बहुत ही बढ़िया वीडियो है, आपके लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है। तो शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति वहाँ पर जो बताई गई है, संज्ञानात्मक, भावात्मक, मनोशारीरिक, तो वो सारी चीज़ें इससे क्या हो जाती है, प्राप्त हो जाती हैं और सीखने में सुगमता होती है। और जब सीखने में सुगमता होती है तो बच्चा आसानी से सारी चीज़ें सीख सकता है। और आपको ये भी पता है कि जब बच्चे को सीखने में आसानी होती है तब उसकी जो सीखने की प्रक्रिया है वो और तेज़ हो जाती है। जब हमें कोई चीज़ समझ में आती है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। अगर हमारे दो सवाल सही होते हैं तो ही हमें तीसरा सवाल करने का मन होता है। अगर हम प्रश्नावली लगाने बैठे और हमारे शुरू के ही दो सवाल गलत हो गए तो क्या होता है कि हमारा तीसरा सवाल लगाने का इच्छा ही नहीं होती कि अरे यार मैंने अभी दो सवाल लगाए, मेरे दोनों गलत हो गए। तो क्या होता है कि हम, इसीलिए आपने देखा भी होगा जो प्रश्नावली बनाई जाती है वो इस तरीके से, जो अभ्यास प्रश्न आपके बनाए जाते हैं वो इस तरीके से बनाए जाते हैं कि शुरू के प्रश्न थोड़े सरल रखे जाते हैं ताकि बच्चे आगे के प्रश्न करने के लिए मोटिवेट हो सकें। तो इसके अनुसार ये हो गया। फिर आते हैं आपकी थर्ड डेफिनेशन पर। थर्ड डेफिनेशन आपकी क्या कहती है डॉक्टर कुलश्रेष्ठ के अनुसार, शिक्षण कौशल शिक्षक की हाथ में वह शास्त्र है, ठीक है। जो शिक्षण कौशल है, जो टीचिंग स्किल है, वो एक टीचर के हाथ में वो शस्त्र है, ठीक है, वो वेपन है जिसका प्रयोग करके शिक्षक अपनी कक्षा शिक्षण को प्रभावी तथा सक्रिय बनाता है। कैसे वो अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बना सकता है, कैसे एक्टिव बना सकता है, क्लास को एक्टिव रख सकता है, बच्चे किस तरीके से उसकी शिक्षण प्रक्रिया में भाग लें, कैसे समझें, ये सारी चीज़ें वो समझ सकता है। और कक्षा की अंतर प्रक्रिया में सुधार लाने का प्रयास करता है। यानी कि अगर क्लास में कहीं बोरिंग हो रही है क्लास या बच्चों को मज़ा नहीं आ रहा है सीखने में, तो तरीके तरीके के TEACHING SKILLS का यूज़ करके एक टीचर क्या कर सकता है, अपनी क्लास को मोटिवेट कर सकता है, क्लास को इंटरेस्टिंग बना सकता है और बच्चों के सीखने की गति को तेज कर सकता है।
तो ये है डॉक्टर कुलश्रेष्ठ के अनुसार। तो अब इन तीन परिभाषाओं के माध्यम से तो आप अच्छे तरीके से समझ ही गए होंगे कि आखिर वास्तव में शिक्षण कौशल क्या है और इस विषय के अंतर्गत आपको किन-किन चीज़ों को पढ़ना है। ये चीज़ें आपको आ गई होंगी समझ में। अब इतने के बाद अब हम आगे चलेंगे कि आखिर शिक्षण में शिक्षण कौशल है क्या, यानी कि शिक्षण के लिए शिक्षण कौशल की क्या ज़रूरत है या शिक्षण कौशल में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। ठीक, तो इसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए शिक्षण के लिए। पहली बात सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है अध्यापक की सक्रियता, यानी कि जो टीचर है जो पढ़ा रहा है, सबसे पहली बात तो उसका एक्टिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद छात्र की सक्रियता, उसके बाद क्या है कि छात्र को एक्टिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिसे हम सिखाना चाहते हैं वो भी सीखने के लिए उतना ही तत्पर हो जितना कि सिखाने वाला सिखाने के लिए तत्पर है। क्योंकि जैसा कि हम कहते हैं कि ताली एक हाथ से नहीं बजती है, वही चीज़ यहाँ पर भी लागू हो रही है कि अगर सामने वाला सीखने का इच्छुक नहीं होगा तो सिखाने वाला कितना भी ज़्यादा एनर्जेटिक हो, कितना भी ज़्यादा प्रिपरेशन करके आया हो, वो उसे नहीं सिखा सकता। उसके पास चाहे जितनी TEACHING SKILLS हों, उसके पास चाहे जितना भी ज्ञान हो, अगर सामने वाला सीखना ही नहीं चाहता है तो कुछ भी हो जाए शिक्षक छात्र को नहीं सिखा सकता। तो छात्र की सक्रियता भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि अध्यापक की सक्रियता। ठीक, और तीसरी बात यहाँ पर आ रही है मौन। ठीक है, यानी कि एक चीज़ यहाँ पर थी कि सन 1960 में, सन 1960 की बात है, सन 1960 के दशक में शिक्षण और उसकी प्रभावकारिता, ठीक, यानी आपकी जो टीचिंग है और उसकी जो इफेक्टिवनेस है, उस पर अमेरिका में एक सघन चिंतन और अनुसंधान किया गया। जो फ्लैंडर और उनके साथी थे, उन्होंने कक्षा शिक्षण का विश्लेषण करके ये पता लगाया कि कक्षा शिक्षण वास्तव में तीन घटकों के द्वारा ही होता है और वही ये तीन घटक हैं जिनकी मैं बात कर रही हूँ। पहला घटक आपके अध्यापक की सक्रियता, दूसरा घटक छात्र की सक्रियता और तीसरा घटक है मौन। जब इन्होंने इस चीज़ का विश्लेषण किया तो इस विश्लेषणात्मक उपागम ने कई तरह की, की अध्यापन कुशलताओं के विकास का रास्ता खोला।
शिक्षण कुशलता क्या है? ऐसे शिक्षण व्यवहारों और क्रियाओं का नाम है जिनका लक्ष्य छात्रों को प्रत्यक्ष या परोक्ष, यानी कि डायरेक्ट या इनडायरेक्ट सीखने में मदद करना है। यानी कि चाहे आप उसको डायरेक्ट अप्लाई करो चाहे इनडायरेक्ट अप्लाई करो, आपका उद्देश्य क्या होना चाहिए? आपका उद्देश्य एकमात्र होना चाहिए कि आप अपने जिस छात्र को सिखाना चाह रहे हो वो कैसे भी करके सीखे, बस। ठीक है। उसके बाद हम अब आगे बात करने वाले हैं शिक्षण कौशल की विशेषताओं के बारे में। ठीक, तो जैसा कि मैंने कहा था कि आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं इन तीन चीज़ों को, तो वो तीन चीज़ें पूरी हो चुकी हैं। अब आज के बाद हमारा जो इसका सेकंड पार्ट अपलोड होगा उसमें हम शिक्षण कौशल की विशेषताओं और शिक्षण कौशल के प्रकार, ठीक है, ये प्रकार हैं, तो इन चीज़ों के बारे में हम डीपली पढ़ेंगे कि आखिर विशेषताएं क्या-क्या हैं और प्रकार क्या-क्या हैं, और उन प्रकारों को भी पूरी तरीके से पढ़ेंगे कि उन प्रकारों के अंतर्गत किस-किस तरीके से आता है और कैसे आपसे एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो था आज आपके लिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा। प्लीज़ वीडियो को रेट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को सब्सक्राइब आप हमारे चैनल को कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और किसी भी तरीके के नोट्स के लिए या किसी भी तरीके की जानकारी के लिए 9496369356 इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं आप, आपको सभी तरीके की जानकारी मिल जाएगी। आप नोट्स भी अगर लेना चाहते हैं इसी तरीके की और भी पीडीएफ्स हैं, बहुत सारी पीडीएफ्स हैं आपके एग्जाम के लिए, चाहे आप टेट दे रहे हो, चाहे supertet दे रहे हो, चाहे ctet दे रहे हो, रीट दे रहे हो, एम पी टेट दे रहे हो, एस टेट दे रहे हो, कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, आपके लिए सारे नोट्स अवेलेबल हैं। तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ इसके पार्ट टू में, करेंगे इस चैप्टर को कंप्लीट। तब तक के लिए नमस्कार।